यहाँ से हम एक ऐसे थियरी की बात करने जा रहे हैं जो Population Geography यानी कि जनसंख्या भूगोल से संबंधित है। और ये थियरी काफ़ी फेमस थियरी है। जब मैं पढ़ रहा था तो मैंने काफ़ी सर्च किया और ये मिला नहीं। तो एक मेरे जो सब्सक्राइबर हैं उन्होंने ही रिकमेंड किया कि सर आप प्लीज़ ये थियरी बता दीजिए, मिल नहीं रहा है। तो उनका धन्यवाद करना चाहेंगे कि और उनके रिकमेंडेशन पर ही ये वीडियो स्पेशली मैं बना रहा हूँ। देखिए, आपको भी अगर कोई थियरी या कोई टॉपिक, कोई एट रैंडम ऐसी चीज़ जो है वो आपके दिमाग में नहीं आ रही है या समझ में नहीं आ रही है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। मैं ज़रूर से ज़रूर उस पर वीडियो बनाने का प्रयास करूँगा और वो थियरी को समझाने का प्रयास करूँगा। तो ये थियरी बायोलॉजिकल थियरी है। बायोलॉजिकल थियरी है यानी कि जैविक सिद्धांत है, ठीक है। और ये थियरी आई थी उन्नीस सौ बावन में, Josue De Castro की थियरी है। जोज डी कास्ट्रो एक ब्राजीलियन फिजिशियन थे, ज्योग्राफर थे, राइटर भी थे, है ना। पहले डॉक्टरी पेशा से जुड़े हुए थे और भूगोल में भी इनकी काफ़ी रुचि थी। ये ब्राज़ील के थे, ब्राज़ील के विद्वान थे। उन्नीस सौ बावन में इनकी एक बुक भी आई थी, the geography of hunger. The geography of hunger उन्नीस सौ बावन में इनकी बुक आई थी। और अपनी इसी किताब में इन्होंने जो है आ, ये अपना बायोलॉजिकल थियरी दिया, बायोलॉजिकल सिद्धांत दिया। इसमें इन्होंने प्रोटीन कंजम्पशन की बात की थी, ठीक ना। प्रोटीन प्रोटीन कंजम्पशन पर आधारित अपनी बात इन्होंने रखी थी, यानी कि प्रोटीन उपभोग के उपभोग पर बात की थी। ध्यान दीजिएगा, इन्होंने कहा कि देखिए भाई, कोई व्यक्ति कितना प्रोटीन का उपभोग करता है उसकी प्रजनन शक्ति इस बात पर डिपेंड करती है, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया कि प्रोटीन उपभोग के आधार पर जनसंख्या वृद्धि या जनसंख्या में ह्रास को इन्होंने बताया था। क्या क्या बताया इन्होंने, अगर कुछ पॉइंट में हम लिखें तो ये लिख सकते हैं कि इनकी जो थियरी है, इनकी थियरी की जो प्रमुख बातें हैं, प्रमुख बातें क्या हैं, प्रोटीन उपभोग पर आधारित। इनकी थियरी सिमिलर है डबलडे के आ, जो उनका सिद्धांत है थॉमस डबलडे का। थॉमस डबले डबलडे की थियरी पर ही इनकी थियरी आधारित है, उसी के सिमिलर है, कुछ बातें सिर्फ अलग हैं, ठीक है। तो पहला इनकी प्रमुख बातें क्या है, प्रोटीन उपभोग पर आधारित है। ये क्या कहते हैं कि जो व्यक्ति या समाज या अगर हम बात करें देश, ठीक है, ज़्यादा प्रोटीन यूज करता है, ज़्यादा प्रोटीन का उपभोग करता है, ठीक, आगे लिख लीजिएगा, ज़्यादा प्रोटीन का उपभोग करता है, अगर ज़्यादा प्रोटीन का उपभोग होगा तो उसकी प्रजनन शक्ति, उसकी प्रजनन शक्ति तो उसकी प्रजनन शक्ति कम होगी। तो इन्होंने कहा कि देखिए भाई, इसीलिए जो गरीब लोग होते हैं, जो निर्धन लोग होते हैं, उनकी प्रजनन शक्ति क्या होती है, बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि उनको प्रोटीन नहीं मिलता है, वो प्रोटीन का उपभोग कम करते हैं या प्रोटीन का उपभोग लगभग ना के बराबर करते हैं। इसीलिए जितने भी कोई भी समाज या कोई भी देश या कोई भी व्यक्ति अगर उसको प्रोटीन कम मिल रहा है उसके भोजन में, उसके खाने में, तो वो क्या करेगा कि वो ज़्यादा बच्चों को जन्म देता है। ठीक, पहली बात तो इनकी थियरी की ये हो गई। दूसरी बात इन्होंने क्या बताया कि अधिक प्रोटीन युक्त भोजन से मोटापा बढ़ता है, मोटापा बढ़ता है। इन्होंने कहा कि देखिए भाई, अगर अधिक प्रोटीन युक्त भोजन करेंगे, भोजन में अगर प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा होगी तो मोटापा बढ़ता है, तथा मोटापा के बढ़ने से, मोटापा के बढ़ने से प्रजनन शक्ति घट जाती है। तो इन्होंने कहा कि देखिए भाई, जो भारी भरकम लोग होते हैं देशों में, जो मोटे-मोटे होते हैं, वो प्रोटीन ज़्यादा यूज़ करते हैं, तो ज़्यादा प्रोटीन यूज़ करने की वजह से, ज़्यादा प्रोटीन का उपभोग करने की वजह से वो मोटे हो जाते हैं, उनका मोटापा बढ़ जाता है और उनकी प्रजनन शक्ति कम हो जाती है, घट जाती है। ठीक, ये बात इन्होंने कही। इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट बात इन्होंने और कही है, वो ये इनका कहना है कि देखिए, जो निर्धन लोग होते हैं, जो देश भुखमरी से पीड़ित हैं, या जो परिवार, जो व्यक्ति, जो समाज भुखमरी से पीड़ित है, वो अपने भूखमरी जब वो क्या करता है कि जब अपनी भूख को शांत नहीं कर पाता, अर्थात जब उसको भोजन नहीं मिल पाता, जब उसको खाना नहीं मिलता है, तो वो सेक्स करता है। ठीक, इनके थियरी की ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। आज तक कोई विद्वान इस ऐसे इस तरीके से मतलब ओपनली नहीं बोला था, लेकिन इन्होंने बताया कि देखिए, कोई भी व्यक्ति जब भूखमरी से पीड़ित हो जाता है, उसको खाना नहीं मिलता, तो वो सेक्स करता है, यानी कि कामवासना की तृप्ति से वो अपनी भूख को शांत करता है। तो इनका कहना था कि कोई भी गरीब देश हो जो भूखमरी से पीड़ित हो, कोई भी ऐसा समाज हो जो भूखमरी से पीड़ित हो, उन समाजों में, उन देशों में अक्सर ये देखने को मिलता है कि प्रजनन क्षमता बढ़ जाती है उन लोगों की, प्रजनन शक्ति बढ़ जाती है और प्रजननता की जो दर है वो भी बढ़ जाती है, जिससे ज़्यादा बच्चे होते हैं, अधिक जनसंख्या होती है। ठीक, जो प्रजनन दर होता है वो बढ़ जाता है। कब? जब भोजन नहीं मिलता। और भोजन का मतलब कि मुख्य रूप से प्रोटीन युक्त भोजन की यहाँ बात की जा रही है कि जब प्रोटीन युक्त भोजन नहीं मिलता है तो समाज में, उस देश में लोग कामवासना के प्रति आसक्त हो जाते हैं अपनी भूख को शांत करने के लिए। ठीक, प्रैक्टिकली चीज़ है ये, आसानी से समझ में आ जाएगा, कोई इनकी थ्योरी में बहुत ऐसी बात नहीं है। ठीक है, बिल्कुल शॉर्ट में आसान तरीके से हमने ये थ्योरी आपको बताई। याद रखिएगा, इसको एग्जाम में पूछा जाता है। मुख्य रूप से उन्नीस सौ बावन में इनकी बुक आई थी द Geography of hunger, और इसी बुक में इन्होंने अपनी ये बात कही थी। ठीक है, ये चीज़। इसके अलावा आपको और भी कोई थ्योरी अगर पढ़नी है जो आपको समझ में नहीं आ रहा हो, आसानी से आप समझना चाहते हो, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और चैनल पर अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।